नमस्कार, PD News दवी जुबा की दास्ता में आप सभी का श्वागत है, ले चलते हैं कुछ खास ख़बरों की और रामनगर दिलकासबाग महले में पानी में डूबने से एक वेक्ति की हुई मौत कटिहार नगर थाना छेत्र के रामनगर दिलकासबाग महले में बारिस के पानी से हुई जलजमाव में डूबने से एक वेक्ति मनिश कुमार की मौत हो गई मौके पर जेडियू नेता रमेश महतो ने बताया कि मौत के परिजनों ने उन्हें सुचना दी और उसे सुचना पर सदर अस्पताल पहुँचे उन्हेंना बताया कि मनीश कुमार रामनगर मुहले में अपनी एक चाई की दुकान चलाता है और चाई की दुकान में काम करने के दोरान वो अपने दुकान के पीछे सोचा लए करने गया था इसी दोरान उनकी दुकान की पीछे जल जमाव था जहां वो डुब गया बहुत खोजबिन के बाद जब उनके भाई और उनके पिता दुकान की पीछे पानी में डुबा हुआ पाया तो उसे उठाकर सदर अस्पताल ले गए और डॉक्टरों ने उसे मृत गोसित कर दिया फिलहार उनका पोस्ट माडम कराया जा रहा है साम में करीब साड़े शे साथ वज़े के असपास हमको इसके परिजनों के द्वारा फोन किया गया कि सदर अस्पताल आए तो मनिस कुमार पानी में गिर गया था उसका अस्पताल लेकर क्या है तो अजल दिया यह हम जब यहां आए यहां आकरने देखें डॉक्टरों से मिलें डॉक्टर ने बताया कि इनकी मिर्थ्यू हो गई है इनके घर वालों से जब हम पूस्टाच के तो बताया कि दुकान पर से पिषाव अगेरे करने के लिए पीछे गया था जहां बारिज के कारण वहां जल जमाव है जिसके पता जी का गुआ कい दौरा बदाया है कि पिसाब करने के लिए मनिस पीछे गया था का पी धर तक प्स नहींहीं आया अपने दूसरे पुत्र विकास को बोलैं कि मनीच काना बुला के ला तो जब मोनिस खोजबिन करने लगा तो षू खोजबिन करम में पता पताचला की दुकान के पीछे जहां इनका घर है वहां पर बारिस का जल जमाव है जहां तीन फिट पानी भी था पताचला उस पानी में गिरा हुआ था जब आकर के विकास अपने पिताजी को बताया कि पानी में गिरा हुआ है फिर उसके पिताजी और विकास दोनों उसको प ऐसे ही बने रहे हमारे पीडी न्यूज के साथ तब तक के लिए हमें दीजी इजाज़त धन्यवाद